राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, एक वाइफ सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन यह बर्दाश्त नहीं कर सकती कि उसका पति उसे अनदेखा करे, इग्नोर करे, चाहे वो कितना भी अच्छा काम कर लेती है, घर परिवार का ध्यान रखती है, हर समय अपने बच्चों का, अपने पति का ध्यान रखती है, लेकिन उसके पति को उसकी कुछ भी नहीं पड़ी होती, उसका कुछ भी किया गया काम उसे दिखाई नहीं देता और वो उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है। तो दोस्तों, यह अगर आदत आपके हस्बैंड में भी है, आपसे केवल वो लड़ाई झगड़े करते हैं, गुस्सा करते हैं, आपके किसी भी काम को अहमियत नहीं देते, तो आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बता रही हूँ, यकीन मानिए अगर पूरे विश्वास से इस उपाय को करेंगे तो निश्चित ही हंड्रेड वन परसेंट आपको फ़ायदा दिखेगा। दोस्तों, आपसे केवल इतनी ही विनती है कि इस उपाय का प्रयोग गलत भावना से बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, उस उपाय की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय को आपको या तो मंगलवार के दिन करना है या शनिवार के दिन, केवल इन दो दिनों में ही आपको इसका प्रयोग करना है। इसमें आपको अपने पति का कोई भी इस्तेमाल किया हुआ कपड़ा लेना है। अगर वो कपड़ा मतलब अंदरूनी कपड़ा हो तो और भी अच्छा है, नहीं तो आप कोई भी कपड़ा ले सकती हैं, रुमाल ले सकती हैं, टी शर्ट ले सकती हैं, पैंट का कपड़ा ले सकती हैं, या अगर आपके पास कोई अंदरूनी जैसे अंडरवेयर या फिर अंडरगारमेंट्स का कोई भी कपड़ा है तो वो ले सकती हैं। दोस्तों, साथ में आपको दो नींबू लेने हैं और आपको सिंदूर लेना है और शहद की शीशी लेनी है, छोट मतलब थोड़ा सा आपको शहद लेना है। दोस्तों, इस उपाय को करने से पहले आपको स्वच्छ होकर यानी नहा धोकर आपको शिव मंदिर में जाना है और शिवलिंग पर आपको थोड़ा सा कच्चा दूध चढ़ाकर आना है और वहाँ पर माता पार्वती से, भगवान शंकर से प्रार्थना करनी है कि आप इस उपाय को अपने पति को वश में करने के लिए या उसको सुधारने के लिए, ताकि वो आपसे प्रेम करे। जो भी आपकी प्रार्थना है या अपनी शिकायत है उसको सुधारने के लिए आप ये उपाय कर रही हैं। इस तरह से आपको शिव मंदिर में जाकर कच्चा दूध चढ़ाना है और प्रार्थना करनी है और थोड़ा सा सिंदूर आपको माता पार्वती को अर्पित करके आना है। दोस्तों, इस उपाय को आप किसी एकांत जगह पर जाकर भी कर सकते हैं या अपने घर में आकर भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको दो नींबू लेने हैं और दोनों नींबू पर अपना और अपने पति का नाम लिखना है, यानी एक पर आपको अपना नाम लिखना है और एक नींबू पर आपको अपने पति का नाम लिखना है। उन दोनों नींबू को आपको उस कपड़े के अंदर लपेट लेना है। जो भी आपने कपड़ा लिया है अपने पति का, उसमें लपेट दें और इस मंत्र के द्वारा आपको उसे सिद्ध करना है। दोस्तों, इस मंत्र को आपको 370 बार यानी 370 टाइम आपको इस मंत्र का जाप करना है, उच्चारण करना है, उसके बाद वो सिद्ध हो जाएगा और उस कपड़े के ऊपर आपको शहद डालना है थोड़ा सा और घर के बाहर किसी भी सुनसान जगह पर या आप अगर किसी सुनसान जगह पर इस उपाय को कर रहे हैं तो गड्ढा करके अंदर दबा देना है। दोस्तों, मंत्र आपको बिल्कुल सही उच्चारण करना है, ये बहुत ही सिद्ध मंत्र है और आपको देखिए स्क्रीन पर भी लिखा हुआ दिख जाएगा। ओम शत्र सिंगाराय वशीभूताय आगम कुरु कुरु स्वाहा। ओम सतर सिंगाराय वशीभूताय आगम कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र का 370 बार जाप करना है और उसके बाद उस कपड़े में जिसमें नींबू आपने रखा है उसमें शहद डालकर उस कपड़े को किसी भी सुनसान जगह पर गड्ढा करके आपको दबा देना है। दोस्तों, इस उपाय को आपको केवल एक ही बार करना है। यकीन मानिए आपका पति आपकी तरफ आकर्षित होने लग जाएगा, आपसे प्रेम करेगा, आपकी तरफ ध्यान देगा और आपकी कही गई बात को अनदेखा नहीं करेगा। दोस्तों, ये बहुत ही सरल और अचूक उपाय है। अगर आपने सही ढंग से कर लिया तो आपको दोबारा उपाय करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को राधे राधे।